कुल भूशन जाधों मामले में ICJ का फैसला आने के बाद विरेंदर सहवाग ने भी इसे भारत की जीत बताया है चुकि पाकिस्तानियों को ये फैसला हजम नहीं हो पा रहा है इसलिए उन्होंने कैफ की ही तरह विरेंदर सहवाग को भी अपने निशाने पर लिया लेकिन सहवाग ने भी कैफ की ही तरह करारा जवाब दे कर पाकिस्तानियों की बोलती बंद कर दी है इंडियन नवी ओफिसर कुल भूशन जाधों पर ICJ के सबसे बड़े फैसले के बाद पाकिस्तानियों को ये फैसला हजम नहीं हो रहा है पाकिस्तान की सरकार के साथ-साथ वहाँ के नागरिक भी इस फैसले को स्विकार करने में आनाकानी कर रहे हैं इस बीच कुल भूशन पर फैसले के बाद देश भर में लोगों ने सोशल मीडिया पर अपनी राय दी जिसमें टीम इंडिया के पूर विसफोटक बले बाज विरेंदर सहवाग भी शामिल है जाधाउ मामले पर सहवाग ने एक ट्वीट कर लिखा सत्यमेव जैते ट्वीट के बाद एक पाकिस्तानी नागरिक ने भारतिय और कुल भूशन को लेकर ऐसी बात कही कि सहवाग ने उस शक्ष को करारा जवाब दिया दरसल यूएई में रहने वाले पाकिस्तानी नागरिक फरहान जहूर ने लिखा तुम लोग कम अकल हो कुल भूशन पर अभी आकरी फैसला आना बाकी है और तुम कहीं भी जाओ हम उसे फांसी पर लटका देंगे इस पाकिस्तानी के ट्वीट के बाद सहवाग ने इसे करारा जवाब देते हुए कहा भारत को वर्ल्ड कप में हराने की तरह ये सिर्फ तुम्हारे सपनों में हो सकता है कुत्ता पालो, बिल्ली पालो, गलत पहमी मत पालो सहवाग के इस जवाब की ट्वीटर पर जमकर कारीफ हुई है आपको बता दें इस से पहले पूरू भारते क्रिकेटर महुम्मत कैफ ने भी कुलभुशन मामले पर भारत को बधाई दी थी जिसके बाद वो पाकिस्तानियों के निशाने पर आ गए थे निवस एक्सक्रीपोर्ट